उड़ान तो भरना है चाहे कई बार गिरना पड़े, उड़ान तो भरना है चाहे कई बार गिरना पड़े, सपनों को पूरा करना है चाहे खुद से भी लड़ना पड़े। नमस्कार साथियों, मैं अजीत कुमार आपके डिजिटल प्लेटफॉर्म Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आइए आज हम लोग अपने इस वीडियो सेशन के माध्यम से cg tet exam के पॉइंट ऑफ व्यू से इंग्लिश के फोर्थ सेशन को कवर करते हैं। इसके पहले इंग्लिश का एक, दो, तीन, इसका पहला, दूसरा और तीसरा, इन तीन सेशंस को हम लोगों ने सीखा था, ठीक है। और तीन सेशंस में हम लोगों ने काफ़ी नई चीज़ों की चर्चा करी थी, ठीक है। तो आज आइए फिर से एक बार हम लोग अपने इस फोर्थ सेशन में इंग्लिश सब्जेक्ट के ढेर सारे क्वेश्चन में अलग-अलग चीज़ों को सीखने का प्रयास करते हैं। शुरू करते हैं आज के अपने इस वीडियो को और देखते हैं क्या कुछ खास है हमारे इस वीडियो में अपने cg tet exam के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग अपने इस पहले क्वेश्चन से। देखिए आज का हम लोगों का पहला क्वेश्चन क्या है, तो यहाँ सामने में देख पा रहे हैं कि ये एक पैसेज यहाँ पे दिया हुआ है, तो इस पेज में भी है और नेक्स्ट पेज में भी है। तो हम चाहेंगे कि आप सभी बच्चे सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लें। हम स्क्रीन से थोड़ा पीछे चलते हैं, आप सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें आप, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लें। और यहाँ तक था हम लोग का पैसेज। पैसेज के बाद अब यहाँ से क्वेश्चन है, तो पैसेज का जो आपने स्क्रीनशॉट लिया है, इस स्क्रीनशॉट को लेने के बाद इनको आप एक बार खुद से पढ़ लें और पढ़ने के बाद अब इनके क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए इसका क्वेश्चन भी हम आपको दिखा देते हैं ताकि क्वेश्चन का भी आप स्क्रीनशॉट ले लें और फटाफट इसको एक बार खुद से सॉल्व करने का प्रयास करें। ये रहा आपका पहला क्वेश्चन, ये नेक्स्ट दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा क्वेश्चन, ये पांचवा क्वेश्चन, ठीक है। और अब ये एक और क्वेश्चन है आपके पास। अब यहाँ से हम लोगों का सब कुछ बदल जाता है, तो अब फिर से यहाँ से वापस चलते हैं हम लोग। अब चलते हैं हम लोग यहाँ से इस पैसेज की तरफ। अब आइए यहाँ पे हम लोग पैसेज को पढ़ना शुरू करते हैं। आप में से जिन बच्चों ने इसका स्क्रीनशॉट लिया है, आप इन सारे क्वेश्चंस को एक बार खुद से वीडियो को पॉज करके इन सारे क्वेश्चंस को एक बार खुद से सॉल्व करने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ से पढ़ना शुरू करते हैं। Thanks to doctor Kurian's endeavours, ठीक है, डॉक्टर कुरियन के प्रयास को बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। By and large Anand Milk Union Limited has emerged as the biggest name today. Anand Milk Union Limited जो है, ठीक है, ये एक बहुत बड़े आज के डेट में बहुत बड़ा नाम बनकर उभरा है, ठीक है। इमर्ज का मतलब क्या है, उभरना, ठीक है।
बट अब जरा इनमें आप ध्यान देते चलिए, देखिए इसमें किसके एंडेवर को धन्यवाद दिया गया भाई, तो डॉक्टर कुरियन। अच्छा, ये कौन सा यूनियन है भाई, तो है आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड, ठीक है, इमर्ज टुडे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, but the real contribution of the father of the white revolution, ठीक है, lies in the lies in the empowerment of the poor and in initiating constructive social change in rural areas. अब जरा यहाँ पे ध्यान दीजिए, देखिए आपको क्या देखने को मिल रहा है, constructing sorry constructive social change in rural areas, ठीक है। और देखिए इसके बारे में क्या कहा गया, lies in empowerment of the poor and, बात समझ में आ रही है। अब आ जाइए यहाँ पे देखिए हम लोग, बट द रियल कंट्रीब्यूशन, जो वास्तविक योगदान है of the father of white revolution. Father of white revolution किसको कहा गया भाई, डॉक्टर कुरियन को, ठीक है। डॉक्टर कुरियन को क्या कहा गया, फादर ऑफ वाइट रिवोल्यूशन कहा गया, ठीक है। इनका जो रियल योगदान है वो किसमें है, एम्पावरमेंट ऑफ द पुअर, गरीबों के सशक्तिकरण में, जैसे वुमेन एम्पावरमेंट, महिला सशक्तिकरण की हम लोग बात करते हैं, उसी प्रकार से गरीबों को सशक्त बनाया इन्होंने, ठीक है। And in initiating constructive social change in rural areas, यानी ग्रामीण क्षेत्र में सकारात्मक परिवर्तन, सकारात्मक सामाजिक परिवर्तन इन्होंने लाया, ठीक है। इन दोनों को, या ये दोनों जो हैं, गरीबों का सशक्तिकरण और ग्रामीण क्षेत्र में जो एक सकारात्मक सामाजिक परिवर्तन रहा, इन दोनों को, इन दोनों चीज़ों को क्या बताया गया, डॉक्टर कुरियन जो फादर ऑफ वाइट रिवॉल्यूशन थे उनका कंट्रीब्यूशन बताया गया, ठीक है। This milk revolution today directly benefits about ten million dairy farmers. कितने लोगों को, तो लगभग दस मिलियन डायरी फार्मर्स को ये सीधा लाभ पहुंचा रहा है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ से आगे चलते हैं, अगले लाइन में देखिए क्या लिखा हुआ है। इन द नाइनटीन एटीज़, उन्नीस सौ अस्सी के दशक की बात की जा रही है, ही रेप्लिकेटेड द मिल्क रिवोल्यूशन. उन्होंने क्या किया भाई, तो मिल्क रिवोल्यूशन की शुरुआत की, ठीक है। In the sphere of edible oil. अब जरा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे रेप्लिकेट, रेप्लिका का मतलब क्या होता है, ये देखिए, ये जो रेप्लिका होता है इसका क्या मीनिंग होता है, इसका मीनिंग होता है एग्जैक्ट कॉपी ऑफ समथिंग, किसी चीज़ का ठीक नकल करना, एकदम हूबहू नकल करना, ठीक है। तो जैसे इन्होंने वाइट रिवोल्यूशन की शुरुआत करी, उसी प्रकार से उन्नीस सौ अस्सी के दशक में in the sphere of edible oils operation golden flow, इसी प्रकार से इन्होंने एडिबल ऑयल के क्षेत्र में ऑपरेशन गोल्डन फ्लो की शुरुआत करी, एकदम एग्जैक्ट कॉपी करते हुए, ठीक है, जिस प्रकार से मिल्क के क्षेत्र में इन्होंने किया था। आगे बढ़ते हैं, एट आनंद, आनंद यूनियन जो था लिमिटेड, इसकी बात की जा रही है। At Anand doctor Kurien has established one of the finest dairies in Asia.
ठीक है, ये जो आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड बना था, इसके रूप में डॉक्टर कुरियन ने क्या किया कि एक एशिया लेवल के, एक एशिया लेवल की एक फाइनेस्ट डेयरी फर्म की स्थापना करी, ठीक है। Producing whole and skimmed, producing whole मतलब सभी प्रकार का, ठीक है, स्किम्ड मिल्क पाउडर। अब जो मिल्क पाउडर होता है जो आप डब्बों में बिकते हुए देखते हैं, ठीक है, powder from the milk of buffaloes. देखिए इसको जरा ध्यान दीजिए, ये कहाँ से बनता है भाई? तो मिल्क पाउडर कहाँ से बनता है? तो ये बनता है किससे? बुफेलो के दूध से, ठीक है। The butter and cheese produced here are the best sellers in the elite markets. मतलब जो पढ़े लिखे संभ्रांत क्लास के लोग हैं, इनके बीच ये जो आनंद डेयरी था, ठीक है, आनंद डेयरी का जो चीज़ है, ठीक है, और बटर है, ये काफ़ी बिकता है, बहुत अच्छा माना जाता है, इसका बढ़िया बिक्री होता है, ठीक है। Teams of professionals in dairy, teams of professionals in dairy माने कि डेयरी के क्षेत्र में प्रोफेशनल लोगों का team and animal husbandry, animal husbandry यानी कि पशुपालन। From several countries have visited Anand to learn from India. मतलब यहाँ पे जरा ध्यान दीजिए, several countries, several countries visited Anand to learn from India. मतलब कई डेयरी क्षेत्र के कई प्रोफेशनल टीम ने, पशुपालन करने वाले कई प्रोफेशनल टीम्स ने, ठीक है, इन दोनों ने विजिट किया कहाँ? आनंद डेयरी, कहाँ पे भाई? जो इंडिया में स्थित है। क्यों किया था? क्योंकि वो इंडिया के डॉक्टर ये जो कुरियन थे उनके आनंद डेयरी नाम का जो लिमिटेड था, ठीक है, इससे वो लोग कुछ सीख सके, ठीक है, सीखने के लिए, अनुभव लेने के लिए। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगले लाइन की तरफ चलते हैं। देखिए अगला लाइन हमारा क्या है, the man behind the white revolution has been doctor Verghese Kurien. अब देखिए यहाँ पे इनका पूरा नाम बताया गया, क्या बताया गया भाई? कहते हैं कि जो व्हाइट रिवोल्यूशन हुआ इसके पीछे जो इंसान था वो कौन रहा है? तो वो रहे डॉक्टर वर्गीज कुरियन, ठीक है। The visionary administrator who spearhead. अब ये देखिए स्पीयर हेड क्या होता है भाई? स्पीयर हेड होता है एक प्रकार का पायनियर, मार्ग प्रशस्त करने वाला, पथ प्रदर्शक, ठीक है। The dairy cooperative movement and made operation flood, और इन्होंने क्या किया? ऑपरेशन फ्लड मूवमेंट को चलाया, ठीक है। फिर से जरा पढ़िए, द विजनरी एडमिनिस्ट्रेटर, ये क्या थे भाई? तो एक विजनरी एडमिनिस्ट्रेटर थे। कौन? Doctor Verghese Kurien, who spearhead, जिन्होंने लीड किया द डेयरी कोऑपरेटिव मूवमेंट, जिन्होंने डेयरी कोऑपरेटिव मूवमेंट को लीड किया, एंड मेड, और बनाया, उन्होंने क्या बनाया भाई? ऑपरेशन फ्लड बनाया, ठीक है, और रन अवे सक्सेस, ठीक है, तो इसको सक्सेसफुल बनाया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले लाइन को।
By building India's dairy industries, Bharat में इंडिया की जो डेयरी इंडस्ट्री थी इसको बना करके, इसकी बिल्डिंग को बना करके, ठीक है, by building India's dairy industry, India में डेयरी इंडस्ट्री की स्थापना करके, इसकी शुरुआत करके, he has achieved recognition for himself and brought glory to the country. इस प्रकार से डेयरी इंडस्ट्री की स्थापना करके, इसकी शुरुआत करके उन्होंने खुद की अपनी एक पहचान बनाई और देश के लिए भी सम्मान की बात खड़ी की, ठीक है, देश को भी सम्मान दिलाया। He successfully manage to bring India ahead of all other countries, और उन्होंने सफलतापूर्वक मैनेज किया भारत को दूसरे देशों से आगे ले जाने में। As as the world's largest milk producing country, दूसरे दुनिया के दूसरे दुग्ध यानी कि मिल्क प्रोड्यूसिंग कंट्रीज से इंडिया को सफलतापूर्वक आगे ले जाने में ये सफल रहे। Today he occupies a unique position of leadership in the dairy industry. आज की डेट में उन्होंने एक अच्छा मुकाम हासिल किया, यूनिक पोजीशन ऑफ लीडरशिप किस क्षेत्र में, तो डेयरी के क्षेत्र में उन्होंने कायम किया। And has also been recognised as a prominent dairy expert, ठीक है, ध्यान से पढ़िए इसको। And has also been recognised as a prominent dairy expert internationally, और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे ये एक प्रमुख डेयरी एक्सपर्ट के रूप में भी चिन्हित हुए, ठीक है, बात समझ में आई। तो यहाँ तक था हम लोगों का स्टोरी। अब आइए इस स्टोरी के बाद यहाँ से इस स्टोरी पर बेस्ड, इस पैसेज पर बेस्ड हम लोग अब कुछ क्वेश्चन को बनाने का यहाँ से शुरुआत करते हैं। Who is called father of milk revolution? तो सीधी सी बात है, क्या बनेगा आंसर? आंसर हमारा बनेगा डॉक्टर कुरियन। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात करें, देखिए क्वेश्चन इसका काफ़ी आसान होता है, जैसा कि हमने आपको पहले के वीडियोस में बता रखा है। आपके पैसे से जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये काफ़ी आसान होते हैं, ठीक है। रेयर केस में एक आध क्वेश्चन आपको मिलेगा जो आपको थोड़ा बहुत परेशान करता है, अदरवाइज ऐसा कुछ होता नहीं है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, what actual change has taken place because of doctor Kurien. Doctor Kurien के कारण कौन सा महत्वपूर्ण परिवर्तन हुआ? आ जाइए, कौन कंट्री साइड, कंट्री साइड का मतलब क्या होता है? ग्रामीण क्षेत्र। क्या होता है कंट्री साइड का मतलब होता है ग्रामीण क्षेत्र। Has undergone a social change, ग्रामीण क्षेत्रों में जरा ध्यान दीजिए, ग्रामीण क्षेत्रों में डॉक्टर कुरियन के प्रयास से क्या हुआ था, एक सकारात्मक परिवर्तन, सकारात्मक सोशल परिवर्तन देखने को मिला था। Milk is now freely available in Anand. Anand dairy में जो मिल्क है वो फ्री में, मुफ्त में उपलब्ध है, ऐसा कहीं मेंशन नहीं था। Its price have come down, इसका जो प्राइस था, कीमत था, दाम था वो कम हो गया। Anand has attracted dairy farmers to settle down there. ये जो आनंद था, ठीक है, यानी कि आनंद डेयरी जो था वो आकर्षित किया किसानों को, डेयरी फार्मर्स को, कि वो वहीं पे सेटल हो जाए, वहीं पे वो बस जाए जाके, ऐसा कुछ नहीं था। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। ये पैसेज में मेंशन है, ये मेंशन है, ये भी पैसेज में मेंशन है, तो जो मेंशन ही नहीं है वो क्या है, रॉन्ग है। अगले क्वेश्चन में चलें, ऑपरेशन गोल्डन फ्लो ये किससे संबंधित है भाई? तो ये संबंधित किससे था? एडिबल ऑयल से था। <clears throat> अब ढूंढ लीजिए इसमें एडिबल ऑयल कहाँ पे लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आ जाइए, free import of gold from gold का इससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे आ जाइए profitable marketing of the same है, यहाँ पे कोई मार्केटिंग की बात नहीं थी। ये किससे संबंधित था? एडिबल ऑयल से। एडिबल ऑयल एक ही ऑप्शन में है, इसलिए हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर वन। अब ये क्या हो गया? ये भी गलत हो गया क्योंकि टू इसमें करेक्ट नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, स्टडी द फॉलोइंग स्टेटमेंट. यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दिया गया है, आइए इसको हम लोग पढ़ते हैं। Fashionable markets prefer butter and cheese from Anand. देखिए जो इलाइट क्लास था, जो इलाइट क्लास था, संभ्रांत वर्ग था, पढ़ा लिखा समाज है, ये किसको प्रेफर कर रहा था भाई? तो ये प्रेफर कर था, कर रहा था बटर और चीज़ कहाँ से? आनंद डेयरी से, ठीक है। आनंद डेयरी के बटर और चीज़ को ये प्रेफर कर रहा था, ये वही बात कही गई है। तो ये पहला वाला कैसा हमारा, ये करेक्ट है। नेक्स्ट सेकंड को पढ़ते हैं, millions of milk producers from all over India, all over India are leading comfortable lives. तो मिलियंस ऑफ जो मिल्क प्रोड्यूसर्स हैं, ये इन सबों के लाइफ में क्या हुआ, एक बड़ा परिवर्तन देखने को मिला है, ठीक है। तो ये भी सही है, यानी कि ये दोनों स्टेटमेंट सही है। अब आ जाइए both A and B are right, तो ये हो गया हमारा करेक्ट आंसर, ये हो गया हमारा correct answer option number four. Next आगे बढ़ते हैं, स्टडी द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. अब यहाँ पे फिर से कुछ स्टेटमेंट हम लोगों को दिया गया है, आइए इनको हम लोग पढ़ते हैं और फिर देखते हैं कि कौन सही है कौन गलत है। पहला पढ़ते हैं, dairy experts from abroad come to Anand to learn from Indian experience. ठीक है, ये तो रिलेटेड था भाई, विदेशों से लोग आनंद डेयरी तक पहुंचते हैं, ठीक है, किस लिए? ताकि वो यहाँ के अनुभव को सीख सके, यहाँ के एक्सपर्टाइजेशन को सीख सके, ठीक है। Skimmed milk powder is prepared only from cow's milk. यहाँ जरा ध्यान दीजिए, स्किम्ड मिल्क पाउडर जो था किससे बन रहा था? तो वो बन रहा था बुफेलो से, और यहाँ पे लिखा हुआ है केवल और केवल गाय के मिल्क से, तो ये गलत हो गया। आगे बढ़ते हैं, India has become the largest exporter of milk in the world. हाँ ये सही बात है, कई दूसरे दुनिया के दूसरे दुग्ध उत्पादक देशों, मिल्क प्रोड्यूसिंग कंट्रीज को इंडिया ने पीछे छोड़ दिया, ठीक है, तो ये भी सही है, यानी कि ए और सी हमारा सही है, A and C are right, A and C are right but B is wrong, तो ये हो गया हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं यहाँ से। अगला क्वेश्चन क्या है, as a prominent dairy expert. Prominent का मतलब क्या होता है भाई? इंपॉर्टेंट, बड़ा, महत्वपूर्ण, ठीक है। आ जाइए क्वेश्चन के इंस्ट्रक्शन में चले। The underlined word does not mean the same as, मतलब ये जो अंडरलाइन किया हुआ वर्ड है, इनमें से यहाँ जो चार ऑप्शन दिए गए इनमें से वो कौन सा वर्ड है जो इससे टैली नहीं करता, जो इससे बिल्कुल अलग है। अब आ जाइए यहाँ पे आउटस्टैंडिंग। आउटस्टैंडिंग क्या होता है? जो दूसरों से बेहतर परफॉर्म करे, ठीक है। तो ये हो गया प्रोमिनेंट। अब मोडेस्ट क्या होता है? तो ये होता है विनम्र। ये क्या होता है? ये होता है विनम्र। ये होता है विनीत। क्या होता है? ये होता है विनीत, ठीक है। तो और नोटेबल, नोटेबल यानी कि उल्लेखनीय। ये क्या होता है? ये होता है उल्लेखनीय, उल्लेखनीय होता है, ठीक है, उल्लेखनीय, इंपॉर्टेंट। इमिनेंट क्या होता है? तो ये होता है इंपॉर्टेंट। ये क्या होता है? ये होता है इंपॉर्टेंट, महत्वपूर्ण, ठीक है। तो अब देखिए option number one, option number three, option number four, ये तीनों इसके क्या हो गए? ये तीनों इसके हो गए सिनोनिम्स। अब अलग मीनिंग देने वाला वर्ड कौन सा है? तो ये है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा? हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर, हमारा आंसर क्या बनेगा? तो हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। Has emerged as the, emerge, emerge का मतलब क्या है? उभरना, आगे निकलना, ठीक है। The underline word means the same as, इनमें से वो कौन सा वर्ड है जिसका मीनिंग सेम है, जो इस इमर्ज्ड का सिनोनिम्स है, जो इस इमर्ज्ड का सिनोनिम्स है। तो कौन सा है भाई? अरोज का मतलब क्या होता है? अराइज, अरोज, अराइजन, मतलब आगे बढ़ना, आगे निकलना। इंट्रूड मतलब घुसपैठ करना। इम्पोज मतलब लादना, थोपना, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है थोपना, लादना, ठीक है। इंट्रूड माने घुसपैठ करना, क्या होता है? घुसपैठ करना, जैसे पाकिस्तान वाले लोग करते हैं, ठीक है, घुसपैठ करना ये होता है। पास का मतलब क्या होता है भाई? तो गुजरना, क्या होता है? गुजरना, ठीक है। अब हमारा आंसर क्या बनेगा? तो हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। क्या बनेगा? हमारा करेक्ट आंसर बनेगा option number A. Next, the sphere of, यहाँ पे स्फीयर क्या है भाई? अब देखिए इसके लिए आपको कहीं कुछ करने की ज़रूरत नहीं। The underline word is A N, ये क्या है भाई? जो अंडरलाइन किया हुआ वर्ड है ये क्या है? इसको ज़रा ध्यान से देखिए, इसको आप कैसे पहचानेंगे? या यही नहीं, ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं जिनको आप नहीं जानते हो, या हो सकता है कि जिनसे आपका सामना ज़िंदगी में पहली बार हो रहा हो। ऐसे वर्ड को भी आप कैसे पहचानेंगे, ज़रा ध्यान दीजिए। ये सबसे पहले आर्टिकल द है, तो कहीं भी कोई भी आर्टिकल हो, आर्टिकल कहीं भी रहेगा तो आर्टिकल के बाद कहीं ना कहीं नाउन तो आएगा ही आएगा, ठीक है। दूसरी बात समझिए, कोई भी प्रीपोजिशन हो, क्या हो, कोई भी प्रीपोजिशन हो, तो कोई भी प्रीपोजिशन हो, प्रीपोजिशन के बाद भी नाउन आता है, प्रीपोजिशन के पहले भी नाउन आता है। अब जरा यहाँ पे आ जाइए, इसके अकॉर्डिंग ये क्या है? तो ये नाउन है, और इसके अकॉर्डिंग भी ये क्या है? इसके अकॉर्डिंग भी ये नाउन है, और ये इन क्या है? प्रीपोजिशन है, इसके बाद भी नाउन आएगा, इसके अकॉर्डिंग भी ये क्या है? इसके अकॉर्डिंग भी ये नाउन है। बात समझ में आ गई।
आ जाइए ऑप्शन में देख लें, तो ये देखिए ये रहा हमारा करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चले। यहाँ पे फिर से हम लोगों के सामने पैसेज है, तो हम फिर से आप सबों को सजेस्ट करेंगे कि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। चलिए स्क्रीनशॉट ले लिए हों तो अगले पेज में चलते हैं, इस स्टोरी के अगले पेज में चलते हैं। देखिए ये रहा फिर हमारे स्टोरी का सेकंड पेज, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और यहाँ से क्वेश्चन हमारा शुरू होता है, तो आइए क्वेश्चन का भी आप स्क्रीनशॉट लेते चलें। Second question, third question, fourth question, और ये रहा आपका फिफ्थ क्वेश्चन, सिक्स्थ क्वेश्चन, और यहाँ से फिर कहानी चेंज हो जाती है। तो अब चलिए हम लोग यहाँ से पढ़ना शुरू करते हैं। यहाँ से हम आपको पढ़ाना शुरू करते हैं, मीनिंग समझाना शुरू करते हैं। और आप में से जितने बच्चों ने इनका स्क्रीनशॉट लिया है, इसका स्क्रीनशॉट लिया है, इसको एक बार वीडियो को पॉज करके खुद से सॉल्व करने का प्रयास कीजिएगा। चलिए यहाँ से पढ़ना हम लोग शुरू करते हैं। His brother's letter reached him addressed to his office. मतलब जरा ध्यान से समझिए, उसके भाई का जो लेटर था वो कहाँ पहुँचा भाई? उसके ऑफिस पहुँचा। कहाँ पहुँचा? उसके ऑफिस, ठीक है। मतलब दो भाइयों की कहानी इसमें बताई जा रही है। He had not written home ever since he came Malgudi. वो जब से मालगुडी आया तब से वो उसके होम पे, उसके घर पे कोई लेटर नहीं भेजा था, कोई लेटर नहीं लिखा था, ठीक है। He had not written home ever since he came Malgudi. मतलब फिर से समझिए, जब से वो मालगुडी आया तब से अपने घर कोई लेटर नहीं लिखा था, घर में कोई लेटर नहीं भेजा था, ठीक है। द ब्रदर रोट, अब जो भाई है वो लिख रहा है, क्या लिख रहा है भाई? I am very pleased to know about your whereabouts. अब देखिए वेयर अबाउट का मतलब क्या होता है? वेयर अबाउट का बेसिक मीनिंग होता है ठिकाना। क्या मीनिंग होता है? ठिकाना। अब ठिकाना मतलब जहाँ पे सारी चीज़ें आप रखा करते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने देखा होगा मूवी अली बाबा चालीस चोर, ठीक है, अली बाबा चालीस चोर, इस तरीके की मूवी आपने देखी होगी, खुल जा सिम सिम, जिसमें ऐसा कुछ होता है। उसमें जो पूरा का पूरा चोरों का जो खजाना था वह कहाँ था? गुफा में था, ठीक है। तो वो जो गुफा था, वो जो चोर थे, डकैत थे, उनका क्या था? वेयर अबाउट था, ठीक है। अब यहाँ पे वेयर अबाउट का वही मीनिंग नहीं है, यहाँ पे वेयर अबाउट का मीनिंग थोड़ा सा चेंज है। फिर से इसको पढ़ते, I am very pleased to know about your whereabouts through your paper. मतलब तुम्हारे पेपर के द्वारा, तुम्हारे पेपर के माध्यम से हमें जो भी जानकारी मिली, जो भी जानकारी मिली उसके, उससे क्या हुआ, तो हमें बहुत खुशी हुई, ठीक है। अब यहाँ पे वेयर अबाउट्स का मतलब क्या हो गया? जानकारी, ठीक है। Your whereabouts through your paper, तुम्हारे बारे में तुम्हारे पेपर से जो इन्फॉर्मेशन मिला उससे मुझे बड़ी खुशी हुई। The first issue of which you have been good enough to send me, कहते हैं कि जिसका पहला जो अंक था, इशू का मतलब अंक होता है, एडिशन होता है, तो उसका जो पहला अंक था, ठीक है, उसके बारे में बताया जा रहा है। द फर्स्ट इशू, जो पहला अंक था, of which you have been good enough to send me, उसको तुमने मुझे अच्छे तरीके से भेजा, ठीक है। I have read the explanations, और हमने क्या किया, तो तुमने जो भेजा था पहला इशू उसको हमने अच्छे तरीके से रीड किया। You have given in your first editorial, जो तुमने अपने फर्स्ट एडिटोरियल में दिया था उसके एक्सप्लेनेशन को हमने अच्छे तरीके से पढ़ा। But don't you have said think, ठीक है, but don't you have said think, क्या तुमको नहीं लगता, क्या तुम ऐसा महसूस नहीं करते that you have yourself an all too ambitious task, कि तुमने इसमें कुछ बहुत महत्वाकांक्षी प्रयास कर दिया है, ठीक है। तुम खुद को ऐसा महसूस नहीं करते कि क्या तुम इन एडिटोरियल के माध्यम से तुम खुद को बहुत ज़्यादा एम्बिशियस दिखा रहे हो, ठीक है। Don't you to give some more reading for the four annas. अब देखिए यहाँ पे आना है, आना क्या होता है भाई, तो जैसे आज के डेट में हम लोग पढ़ते हैं रुपया, पढ़ते हैं पैसा, पढ़ते हैं रुपया, पढ़ते हैं पैसा, ठीक है। अब ये एक ज़माना था जब पैसे से भी छोटी यूनिट हुआ करती थी जिसको हम लोग कहते थे आना, ठीक है। जैसे आपने गाना सुना होगा, दो रुपया चार आना, ठीक है, ऐसा करके गाना था जो आप सुने होंगे, पुराने ज़माने का था, ठीक है। ये ये चार आना, चार आना, बात समझ में आ रही है, फोर आनास यानी कि चार आना, ठीक है। जो आज के डेट में हम लोग समझने का प्रयास करें तो इक्विवेलेंट होता है ट्वेंटी फाइव पैसे के, ठीक है, equivalent not same. You are demanding, और ज़रा ध्यान दीजिए इसके लिए उसकी जो कीमत थी वो कीमत कितनी बताई गई इसमें, चार आना बताई गई, फोर आनास, ठीक है, बात समझ में आ गई। अब ये चार आना किसकी कीमत है, उसके न्यूज़पेपर की, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एज इट इज़, यह जैसा कि है, the magazine is over too, the magazine is over too quickly and we have to wait for a week again. मतलब ये जो मैगजीन है, ये जो न्यूज़पेपर है, ये बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है और फिर इसके अगले एडिशन के लिए हम लोगों को एक वीक का इंतज़ार करना होता है। यानी कि ये एडिशन कैसा है, ये वीकली एडिशन है, ठीक है। एंड देन, और तब उसके बाद, will you allow me this criticism, और एक सप्ताह तक इंतज़ार करने के बाद क्या तुम मुझे अलाउ करोगे कि हम इस तरीके से इसको क्रिटिसाइज़ करें, इसकी निंदा करें, ठीक है। You are showing yourself to be an aggressive fellow, और तुम इसमें अपने आप को एक अग्रेसिव व्यक्ति के रूप में प्रेजेंट करते हो, ठीक है, अग्रेसिव व्यक्ति के रूप में प्रेजेंट करते हो भाई, आक्रामक इसमें महसूस होते हो। Almost every line of your paper is an attack on something, लगभग प्रत्येक लाइन तुम्हारे पेपर का लगभग प्रत्येक लाइन किसी चीज़ पे अटैकिंग मोड में दिखाता है या अटैक करता है, ठीक है। You give a page for politics, तुम पॉलिटिक्स के लिए एक पेज दिए हो, and it is all abuse. अब यहाँ पे देखिए अब्यूज़ का मतलब गाली नहीं है, यहाँ पे अब्यूज़ का मतलब है क्रिटिसिज्म, निंदा, आलोचना।
और ये पूरा का पूरा किससे भरा हुआ है? आलोचना से भरा हुआ है। कौन सा पेज? जो पॉलिटिक्स वाला है। Don't you seem to approve of any party और एनी लीडर। और इस पेज में तुम किसी भी पार्टी या किसी भी लीडर की प्रशंसा करते हुए नज़र नहीं आते हो। तुमने किसी की प्रशंसा इसमें नहीं की है, किसी को एक्सेप्ट नहीं किया है अच्छे लीडर के रूप में, ठीक है, या अच्छे पॉलिटिशियन के रूप में। एंड then, और तब उसके बाद अ कॉलम फॉर सिनेमा, उसके बाद फिर तुमने एक सिनेमा का कॉलम रखा है, एंड आर्ट्स, और एक आर्ट्स का रखा है, ठीक है। And even here you deal hard knocks, और यहाँ भी तुम कड़े कटाक्ष करते हो, ठीक है, कड़े प्रहार करते हो, यानी कि यहाँ भी तुम क्रिटिसाइजिंग कर रहे हो। Current publications the same thing, current publication मतलब जो करंट अफेयर वाला चीज़ है उस पर भी यही काम किया है तुमने। हाउएवर बी केयरफुल, हालांकि तुमको केयरफुल होना चाहिए था। That is all I wish to say, जो कि हम तुमको बताना चाहते हैं कि तुम्हें केयरफुल होना चाहिए। It wouldn't do at all to get into libel suit. अब ये देखिए, ये जो लाइबल सूट है ये क्या होता है भाई? ये जो लाइबल सूट है इसको कहते हैं मानहानि का मुकदमा। क्या कहते हैं? मानहानि का मुकदमा। With your very first effort, कहता है कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारा जो पहला एफर्ट है, जो पहला एडिशन है, इसी के साथ तुम्हारे ऊपर कोई मानहानि का मुकदमा ना कर जाए, कर दे, तो मान मानहानि के मुकदमा में फंस ना जाओ, ठीक है। साथ्या, अब जरा ध्यान दीजिए, साथ्या कौन है भाई? Satya pondered over this letter, ठीक है, और साथ्या इस लेटर पे गहन चिंतन करता है, विचार करता है। सिटिंग इन हिज ऑफिस, और कहाँ पे करता है? तो अपने ऑफिस में बैठे बैठे ही। Admired his brother for detecting the similarity, मतलब जरा ध्यान से समझिए, साथ्या नाम का जो व्यक्ति है ये कौन है? ये वही है जिसने इस न्यूज़पेपर के एडिटोरियल को लिखा, जिसने सिनेमा और आर्ट्स के कॉलम को लिखा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। He admired his brother for detecting the similarity in all the contributions, सभी प्रकार के कंट्रीब्यूशन में उसके भाई ने जो डिटेक्ट किया, जो गलतियां पकड़ के क्रिटिसाइज की इसके, उसके लिए साथ्या जो है उसकी प्रशंसा करता है। All of them written by himself, और सब का सब उसके द्वारा खुद से लिखा गया था, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग इस पैसेज पे आधारित कुछ प्रश्नों को बनाने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे आते हैं, the brother addressed this letter to Satya at his office as, ठीक है, आ जाइए ऑप्शन को पढ़ते हैं। He had recently changed changed his address, यहाँ पे हिज होगा, changed his changed his address, ठीक है।
दूसरा, the brother had left home many many years ago. जो भाई था वो बहुत पहले, बहुत पहले, कई वर्षों पहले ही घर छोड़ चुका था। The brother had got it from Satya's newspaper. जो भाई था उसको सब कुछ कहाँ से मिला, तो सात्या के न्यूज़पेपर से मिला। मे बी ये हो सकता है, ठीक है। He had forgotten it completely, वो उसको बिल्कुल भूल चुका था। तो ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, ये भी नहीं होगा। हमारा करेक्ट आंसर क्या मिलेगा, ये मिलेगा, ठीक है। साध्या के बारे में जो कुछ भी जानकारी मिली वो उसको कैसे मिली, उसके न्यूज़पेपर से, उसके एडिटोरियल से, ठीक है। तो ये रहा मेरा करेक्ट आंसर। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। स्टडी द फॉलोइंग स्टेटमेंट. यहाँ पे देखिए फिर से हम लोगों को दो स्टेटमेंट दिया हुआ है, आइए इसको पढ़ते हैं, पढ़ के चेक करते हैं कौन सा सही कौन सा गलत है। His brother was unhappy about the price of the paper. देखिए उसने क्या बताया था कि पेपर की कीमत कितनी है, चार आना है। उसमें बढ़िया कंटेंट भी नहीं है, बहुत ज़्यादा कंटेंट भी नहीं है, और फिर उसके अगले एडिशन के लिए लोगों को वन वीक इंतज़ार करना पड़ेगा, चार आना देने पड़ेंगे, ठीक है। यही बातें उसमें बताई गई थी। Satya was very ambitious about his paper. Satya जो था अपने पेपर में बहुत एम्बिशियस दिखाई पड़ रहा था, बहुत महत्वाकांक्षी दिखाई पड़ रहा था। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट कैसे हैं, करेक्ट है। अब दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है तो आ जाइए ढूंढे हम लोग, both A and B are right, both A and B are right. हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, स्टडी द फॉलोइंग स्टेटमेंट. यहाँ पे आइए फिर से हम लोगों को दिए गए स्टेटमेंट को पढ़ने की ज़रूरत है। There was not enough reading material in the newspaper. जो न्यूज़पेपर था उसमें पढ़ने का बहुत ज़्यादा मटेरियल नहीं था। Satya was critical of every political party. Satya जो था प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी को लेके क्रिटिकल था, सबकी निंदा कर रहा था। Only the cinema and the arts were appreciated. केवल सिनेमा और आर्ट्स जो था उसी की उसने प्रशंसा करी थी। ये गलत है, उसने आर्ट्स और सिनेमा में भी क्रिटिसिज्म ही किया था, वहाँ पे भी उसने हार्ड नॉक किया था, ठीक है। तो ये तीसरा वाला गलत हो गया, पहला और दूसरा क्या हो गया, ये सही हो गया, ठीक है। तो अब आ जाइए, तीसरा वाला रॉन्ग है, ऐसा कहाँ पे ऑप्शन है A and B are right, ये मिला A and B are right but C is wrong. ये रहा हमारा correct answer option number three, ठीक है, जिसमें सी को रॉन्ग बताया गया वही होगा हमारा आंसर। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़े, यहाँ से चूज द इनकरेक्ट ऑप्शन. इसमें से हमको वो ऑप्शन चूज करना है जो गलत है, जो अपने पैसे से बिलोंग नहीं करता। All of the articles were written by Satya. सारा का सारा आर्टिकल किसके द्वारा लिखा गया था, सात्या के द्वारा। ये तो सही है, ये गलत नहीं है। Satya's brother was a very was a very observant person. Satya का जो भाई था वो बहुत ऑब्जर्वेंट पर्सन था। He thought that people would go to the court against Satya. जरा देखिए लाइबल सूट का यहाँ पे चर्चा किया, किया गया था, ये वही है लाइबल सूट वाला, ठीक है, तो ये भी सही है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में, ऑप्शन नंबर फोर में Satya approved of the new book published during the week. अब न्यू बुक जो उस वीक पब्लिश हुआ था इसमें उसकी चर्चा की गई। यहाँ पे किसी बुक के पब्लिश होने की कोई चर्चा नहीं थी, न्यूज़पेपर के पब्लिश होने की चर्चा थी। तो ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा इनकरेक्ट ऑप्शन, ठीक है। तो इनकरेक्ट ऑप्शन के रूप में हमारा आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर फोर बनेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, And all too ambitious a task. अब एम्बिशियस क्या होता है भाई? महत्वाकांक्षी। एम्बिशियस क्या होता है? महत्वाकांक्षी, ठीक है। अब आ जाइए, the underline word here means the same as, underline word जो है इसका सेम मीनिंग क्या है? आर्डेंट का मतलब होता है बहुत मेहनती, आर्डेंट का मतलब हार्ड वर्किंग, बहुत मेहनती, महत्वाकांक्षी। गैलेंट क्या होता है? गैलेंट होता है बहादुर। ये क्या होता है? तो ये होता है बहादुर। नोबल क्या होता है भाई? नोबल होता है आदर्श, ठीक है। टेरिफिक भयानक, डरावना, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं। Remarkably alike, all seem to be remarkably alike. Remarkably क्या होता है भाई? तो ये होता है इंपॉर्टेंट। ये क्या होता है? इंपॉर्टेंट होता है, उल्लेखनीय, ठीक है, महत्वपूर्ण, बहुत बड़ा। अब आ जाइए नोटेबली, मतलब कि अच्छा इसमें करना क्या है? इसमें करना है हम लोग को अपोजिट मीनिंग बताना है अंडरलाइन के वो वर्ड का, यानी कि इस रिमार्केबली का हमें क्या बताना है, इसका हमें यहाँ पे बताना है अपोजिट मीनिंग। आ जाइए चेक करें यहाँ पे हम लोग, नोटेबली यानी उल्लेखनीय, महत्वपूर्ण, डेडली मरा हुआ सा, ठीक है, स्लाइटली या डेडली का दूसरा मीनिंग होता है घातक, माने बहुत बड़ा जानलेवा हमला वाला, ठीक है, नोबली आदर्श, ठीक है, तो ये भी हो गया। अब इसका अपोजिट क्या बनेगा? तो अपोजिट बनेगा स्लाइटली। अपोजिट क्या बनेगा? अपोजिट बनेगा हमारा स्लाइटली। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। I am very pleased to know. अब ये प्लीज्ड क्या है? तो ये होता है वर्ब। ये क्या है? ये होता है वर्ब। वर्ब को कौन क्वालिफाई करता है? तो करता है एडवर्ब। तो ये हो गया हमारा एडवर्ब। ये हो गया हमारा ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में चले। अगला क्वेश्चन क्या है? अ सोशल डायलेक्ट। देखिए जो सोशल डायलेक्ट होता है, जो सामाजिक भाषा होता है, डायलेक्ट होता है, ये क्या होता है भाई? आइए इसको पढ़ना शुरू करते हैं। पहले ऑप्शन की तरफ चले, a sub language of a major language, एक बड़े लैंग्वेज का एक छोटा लैंग्वेज होता है, ठीक है, तो इसका इससे कोई मतलब नहीं है भाई। इन अ स्टेट और अ कंट्री ये होगा नहीं। Language with a script of region and society, मतलब जो क्षेत्र होता है और समाज होता है उसके हिसाब से उसका जो स्क्रिप्ट होता है उसकी बात की जा रही है। अगला पढ़ते हैं characteristic of a written language and literature of a region, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री में ये बताया गया कि किसी भी रीजन का, किसी भी क्षेत्र का जो साहित्यिक भाषा है, ठीक है, जो लोकल लैंग्वेज है, उसकी ये विशेषता होती है, ठीक है। आगे बढ़े, characteristics of speech of a community और ग्रुप विथ इन अ लैंग्वेज, ये भी नहीं होगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the following is not true of sign language. अब देखिए ये साइन लैंग्वेज क्या होता है, जिसमें संकेत का यूज किया जाता है। जैसे देखिए हम लोग इंग्लिश का यूज करते हैं तो इंग्लिश में अल्फाबेट्स होते हैं, ठीक है, 26 लेटर्स होते हैं इसके। अब इसके भी अलग-अलग साइन है। जैसे आप जरा ध्यान दीजिएगा, जो पॉलिटिशियंस होते हैं जीत के बाद इस प्रकार के सिंबल का यूज करते हैं, यानी ये क्या है, वी, ठीक है, विन का साइन है।
तो इसी प्रकार से इंग्लिश के जो अलग-अलग लेटर्स हैं सबको एक्सप्रेस करने का साइन है, ठीक है। तो जो साइन लैंग्वेज होता है इसमें भी ग्रामर का यूज़ किया जाता है, क्योंकि लैंग्वेज का मतलब ही उसका ग्रामर होना, ठीक है। बिना ग्रामर का लैंग्वेज होगा नहीं, ठीक है। फिर उसको क्या कहते हैं, उसको बोली कहा जाता है। आ जाइए ऑप्शन की तरफ चलते हैं। Sign language is a natural language. Sign language क्या है, एक प्राकृतिक नेचुरल लैंग्वेज है भाई। Sign language has a grammar, sign language का अपना ग्रामर है, ठीक है, ग्रामर होता है भाई। Sign language does not have a grammar, ये तो स्टेटमेंट गलत हो गया। There are varieties of sign language, अलग अलग प्रकार के कई प्रकार के साइन लैंग्वेज होते हैं, ये भी सही है। तो वन सही है, टू सही है और फोर सही है। गलत क्या है, ये वाला गलत है। तो हमें बताना क्या था, जो गलत है वही बताना था। तो हमारा करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री, जो रॉन्ग ऑप्शन था वही बताना था। यहाँ पे आ जाइए, which one of the following is not a classical language. देखिए क्लासिकल लैंग्वेज कौन कौन सा है भाई, तो क्लासिकल <clears throat> लैंग्वेज कौन कौन सा है, तेलुगु है, तमिल है, कन्नड़ है, मलयालम है, उड़िया है, ठीक है। अब इसमें जरा ध्यान दीजिए, इसमें ये हिंदी जो है ये क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा इसको प्राप्त नहीं है, तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पे हिंदी, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़े, यहाँ पे देखिए एक पैराग्राफ हम लोगों को दिया हुआ है। Sarli is a teacher of English at the secondary stage, ठीक है। She first ask her learners to listen to a text of six sentences twice, मतलब छः लाइन का जो सेंटेंस था उसको उसने कहा कि आप लोग इसको दो बार पढ़िए। She then ask them to write the gist of the text in the in about five to six sentences, और पढ़ने के बाद पाँच से छः सेंटेंस में उसका जो सार है, जो कंक्लूजन है वो लिखना है। Not exactly the same sentence, लेकिन आपको सेम सेंटेंस का यूज़ नहीं करना है। What is this known as, इसको हम लोग क्या कहते हैं, जरा ध्यान दीजिए। डिक्टेशन होता है तो उसमें हम लोग सिर्फ लिखने की बात करते हैं, सेंटेंस डिक्टेशन होता है तो उसमें एक एक सेंटेंस को आपको कहा जाता है लिखने के लिए। और जरा यहाँ पे देखिए, ये जिस पैटर्न की बात कर रहा है इसको कहते हैं हम लोग पैराग्राफ डिक्टेशन। क्या कहते हैं, पैराग्राफ डिक्टेशन। अब ये ग्रामर डिक्टेशन क्या होता है भाई, तो ग्रामर डिक्टेशन होता है जैसे मान लीजिए हम प्रोनाउन की बात करते हैं, एडजेक्टिव की बात करते हैं, किसी भी चैप्टर की बात करते हैं, तो ये चैप्टर हो गया। चैप्टर के जो टाइप्स होते हैं, उनका जो डेफिनेशन है, उनका जो एग्जाम्पल है, इसको अलग-अलग लाइंस में लिखना है, इसको हम लोग कहते हैं ग्रामर डिक्टेशन। क्या कहते हैं इसको, कहते हैं ग्रामर डिक्टेशन। तो फिलहाल हम-, हमारा आंसर क्या बनेगा, हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री। क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री। चलते हैं अगले क्वेश्चन में। Which of the following is not a concept from language education, इसमें से वो कौन सा है जो लैंग्वेज एजुकेशन में यूज नहीं किया जाता है। देखिए कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट, अब देखिए कॉम्प्रिहेंसिबल समझने योग्य इनपुट, तो समझने योग्य चीज़ों को दिया जाएगा तभी तो बच्चे समझेंगे।
लैंग्वेज लर्निंग टास्क, लैंग्वेज को लर्न करना। इनपुट डिवाइस, ये तो कंप्यूटर में होता है भाई, इनपुट डिवाइस, आउटपुट डिवाइस, ठीक है। अब ये फीडबैक ये भी होता है एजुकेशन में, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री, जिसका एजुकेशन से कोई मतलब नहीं है, लर्निंग से कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट, लैंग्वेज एक्विजिशन इज, भाषा जो है उसको सीखना, ये क्या होता है भाई? तो ऑप्शन नंबर वन में चलते हैं, कंसस एंड डेलिबरेट, मतलब जागरूक और जानबूझकर होता है। दूसरा नेचुरल एंड डेलिबरेट, नेचुरल होता है प्राकृतिक रूप से होता है लेकिन जानबूझकर होता है। तीसरा नेचुरल एंड सबकॉन्शियस, देखिए नेचुरल एंड सबकॉन्शियस कैसे होता है, जैसे कोई भी बच्चा सीखता है, कोई भी बच्चा सीखता है तो उसका जो सबकॉन्शियस माइंड है वही इसको लर्न करता है, इसी के माध्यम से वो बच्चा सीख पाता है और यही हम सबों के साथ भी होता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन में चलते हैं, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। ये देखिए जो मोदी जी लेके आए थे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, इसमें क्या कहा गया था भाई? तो इसमें बताया गया था कि जो लोकल लैंग्वेज है, जो भी लोकल लैंग्वेज है, जो स्थानीय भाषा है, इसका सभी प्रकार की चीज़ों में अधिकाधिक प्रयोग किया जाए ताकि देश के जनता का जो काम है काफ़ी आसानी से हो सके, ठीक है। अब देश के जनता का काम का मतलब ये नहीं कि उनको कोई काम करना है तो लोकल भाषा में पढ़ लिख के काम करा ले। जैसे कंप्यूटर पे और इंग्लिश हम लोगों के देश में, इंग्लिश हमारे देश में अभी भी स्थानीय लोगों के साथ एक बहुत बड़ा चैलेंज बना हुआ है। हिंदी मीडियम के विद्यार्थियों के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बना हुआ है, इसलिए उन्होंने कहा कि इंग्लिश लैंग्वेज के बैरियर को हटाइए, हिंदी लैंग्वेज के बैरियर को हटाइए और जहाँ पे जो लैंग्वेज प्रचलन में उसी लैंग्वेज में काम करना हम लोगों को सीखना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें तो यहाँ पे आ जाइए, mother tongue as essential for all language and content learning. सभी प्रकार के चीज़ों को सीखने के लिए मदर टंग का यूज़ करना चाहिए, लोकल लैंग्वेज का यूज़ करना चाहिए। English as a medium of schooling from the foundational stage, ये नहीं होगा, इसका यहाँ पे विरोध किया गया था। Study of a foreign language, तो फॉरेन लैंग्वेज की बात भी, study of a classical language, किसी क्लासिकल लैंग्वेज की बात इसमें नहीं की गई थी। तो अब हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें, which of the following statement is true of product approach to writing. इसमें ट्रू अप्रोच क्या है भाई प्रोडक्ट राइटिंग का? तो प्रोडक्टिव राइटिंग क्या होता है? Writing as one time exercise. जरा ध्यान दीजिए, कोई भी अच्छा लेखक होता है एक ही बार उसको जो लिखना होता है लिख देता है और वो हर समय तक सोर्स ऑफ अर्निंग उसका बना होता है, हर समय उसकी प्रशंसा होती रहती है, चाहे वो रामचरितमानस हो या हैरी पॉटर के द्वारा लिखी गई बुक हो, ठीक है, हैरी पॉटर वाली बुक हो, ठीक है। चलिए, जो जेके रॉलिंग के द्वारा लिखी गई थी कौन सी बुक है? हैरी पॉटर। तो हैरी पॉटर जैसी जो बुक है या ऐसे बहुत सारी बुक्स हैं, बहुत सारी रचनाएं हैं जिनका यूज़ किया गया। तो इसका आंसर क्या बन जाएगा? इसका आंसर बन जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं, what is consciousness raising in grammar teaching learning. देखिए ये जो कंससनेस रेजिंग है, जागरूकता लाने की बात है, ये कैसे लाई जाती है? तो सबसे पहले हम लोगों के सामने चैलेंज होता है कि हम लोगों को ये इंग्लिश में लिखी गई चीज़ें समझ में नहीं आती है। अब कंसस रेजिंग जो होता है या कंसस रेजिंग लर्निंग जो होता है, ये क्या होता है? तो इसके माध्यम से जैसे आप डेली न्यूज़पेपर का एडिटोरियल पढ़ते हैं, आप में से कुछ लोग ज़रूर पढ़ते ही होंगे, तो वहाँ पे क्या कहता है कि आप जो भी टेक्स्ट पढ़ते हैं, जो भी टेक्स्ट पढ़ते हैं, कॉन्टेक्स्ट, कॉन्टेक्चुअल मीनिंग आपको वर्ड का निकालना सिखाया जाता है, वहीं पे जो ग्रामर के एप्लीकेशन है वो आपको सिखाया जाता है। इसी को कहते हैं, क्या कहते हैं, कंसस रेजिंग। ठीक है, बात समझ में आ रही है। आ जाइए यहाँ पे चेक कर लें हम लोग, इसमें देखें जरा, introducing the grammar item in a isolation. Isolation से अलग से सेंटेंस की कोई ज़रूरत नहीं है, अलग से आपको सीखने पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, सब एक ही में हम लोग सीखेंगे। एडिटोरियल वगैरह में ऐसी बात होनी चाहिए। कॉन्टेक्स्ट में learning grammar through substitution drill, substitution drill से इसका कोई वास्ता नहीं है। Learning grammar in isolated, isolated जैसे आ गया ये कैंसिल हो गया। अब देखिए option number one cancel, two cancel, three cancel, four को जरा देखें। Introducing the grammar item in a context, अच्छा हाँ कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है, तो जो कॉन्टेक्स्ट है उसके अकॉर्डिंग उसी में वहीं पे सबको सीखना, तो ये हो गया हमारा ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट आगे बढ़े हम लोग अगले क्वेश्चन में देखें, which of the following you would not accept as authentic material, किसको आप एक ऑथेंटिक मटेरियल नहीं मानते भाई। यहाँ जाइए, अ कार्टून फ्रॉम न्यूज़पेपर, जो न्यूज़पेपर में कार्टून दिया गया है उसको उसी ने पब्लिश किया तो ऑथेंटिक है भाई, ठीक है। And advertisement in magazine, magazine में जो एडवर्टाइजमेंट दिया गया है वो ऑथेंटिक है, देने वाला कौन है, इस इस पब्लिकेशन का, मैगजीन का जो पब्लिशर है। Next, a short story by a well known writer, किसी वेल नोन राइटर का जो स्टोरी होगा उसका भी ऑथर नोन है, लेकिन इसका ऑथर नोन है क्या, कोई ऐसे जो हो क्लाइमेट चेंज पे लिखा गया हो भाई टेक्स्ट बुक राइटर, जो टेक्स्ट बुक राइटर है तो टेक्स्ट बुक का कोई भी राइटर हो सकता है, वो किसी भी प्रकार का हो सकता है, तो करेक्ट आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से, which one of the following is a study skill, कौन सा इसमें से कौन सा स्टडी स्किल है। Listening to a news item to share with friends later. दूसरा पढ़ते हैं making notes while reading a text on scientific inquiry. देखिए साइंटिफिक स्टडी, साइंटिफिक इंक्वायरी जो भी आप करते हैं, ठीक है, या इस तरीके का कोई भी आप जो स्टडी करते हैं तो उसमें क्या करते हैं, रीडिंग के साथ साथ हम लोग नोट जो बनाते चलते हैं, ये बेस्ट वे होता है स्टडी स्किल का, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, which of the following is true of grammar learning. Grammar learning के लिए इनमें से दिया गया कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। Learners move from form to meaning, पहले फॉर्म आप सीखते हैं यानी कि पहले ग्रामर को सीखते हैं उसके बाद मीनिंग को सीखते हैं। Rules of grammar need to be learn first, grammar के रूल को सबसे पहले सीखना चाहिए। तीसरा है learners moves from meaning and to and use to form, ठीक है।
सबसे पहले आप उसका मीनिंग सीखिए, उसके बाद उसके ग्रामर की तरफ जाइए। Grammar learning is like content subject learning, ये नहीं है। अब देखिए ये जो ऑप्शन नंबर थ्री है ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। क्यों होगा भाई? जैसे इंग्लिश मीडियम में जो बच्चा पढ़ता है वो पहले शब्दों का अर्थ जानता है, सेंटेंस का मीनिंग निकालना जानता है, ग्रामर वो बाद में जानता है। हालांकि ग्रामर उसका खराब होता है, फिर भी वो मीनिंग निकालना तो सीख जाता है। ठीक है, ये रहा हमारा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। A teacher set the following question based on a text, what would be the name of this type of question. इस टाइप के क्वेश्चन को हम लोग क्या कहते हैं, आइए सबसे पहले इसको हम लोग सीखें। जरा ध्यान दीजिए, ये जो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है ये क्या होता है, इसमें हम लोग हाउ एंड वाई, जैसे व्हाट इज योर नेम, ठीक है, जो ब्लड होता है ये रेड क्यों होता है, वाइट क्यों होता है, आरबीसी क्या है, डब्ल्यूबीसी क्या है, इस तरीके से क्वेश्चन आंसर पैटर्न में ये जो क्वेश्चन पूछा जाता है इसको कहते हैं हम लोग डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन। ठीक है, दूसरा एक्स एक्स्ट्रापोलेटिव क्वेश्चन क्या होता है भाई, तो वर्तमान में जो भी चीज़ें अवेलेबल है, जो डाटा अवेलेबल है, उसका यूज़ करके उसके आगे और क्या पूछा जा सकता है, इसके आगे और क्या हो सकता है, इसकी कल्पना करना, इसका फ्यूचर का, रिसेंट फ्यूचर का अनुमान लगाना, इसको कहते हैं एक्स्ट्रापोलेटिव क्वेश्चन। अब ये देखिए, ये जो डिस्कर्सिव क्वेश्चन है ये क्या होता है भाई, डिस्कर्सिव क्वेश्चन होता है कि इसमें आप क्या करते हैं, चीज़ों को एनालाइज करते हैं, दोनों पक्ष की बात करते हैं, पॉजिटिव एस्पेक्ट के भी, नेगेटिव एस्पेक्ट एस्पेक्ट के भी। एनालिटिकल क्वेश्चन क्या होता है, इसमें जो स्टूडेंट होता है, जो लर्नर होता है, उसका मेंटल एनालिसिस किया जाता है, इसकी क्षमता कैसी है, उसके आधार पर जो क्वेश्चन किया जाता है उसको कहते हैं एनालिटिकल क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, इस क्वेश्चन का अब आंसर बनेगा हमारा option number two, extrapolative question. Next आगे बढ़ते हैं। अगले में देखिए हम लोगों को क्या करना है भाई, a teacher gives her learners a set of five word. जो टीचर थे वो पांच शब्दों का एक सेट देते हैं from their day to day context, day to day life से जुड़ा हुआ, ठीक है, कॉन्टेक्स्ट से जुड़ा हुआ पांच वर्ड का ग्रुप देते हैं। And ask them to find words which can be friend the words, each word should have at least five word friends. ठीक है, जो पांच वर्ड का ग्रुप दिया गया और उसके बारे में बच्चों को कहा गया कि ये जो पांच वर्ड हैं इन पांचों से रिलेटेड प्रत्येक शब्द से रिलेटेड उसके पांच पांच फ्रेंड वर्ड लिखने हैं। ठीक है, मिलता जुलता पांच वर्ड लिखना है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, तो इसको हम लोग वर्ड फॉर्मेशन नहीं कहते। लेक्सिकल चंक क्या होता है भाई, लेक्सिकल का मीनिंग क्या होता है, लेक्सिकल होता है रिलेटेड टू डिक्शनरी, तो डिक्शनरी से रिलेटेड चंक माने होता है टुकड़ा, इसे कोई मतलब नहीं है। वर्ड वेव ये होता नहीं, इसी को हम लोग कहते हैं कोलोकेशन। क्या कहते हैं इसको हम लोग कहते हैं कोलोकेशन। क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं कोलोकेशन। करेक्ट आंसर बना option number two. Next, poetry is meant for, poetry का मीनिंग क्या है, पोएट्री का यूज़ क्यों किया जाता है भाई, तो आप ज़रा ध्यान दीजिए। चाहे हिंदी में पोएट्री लिखी गई हो या इंग्लिश में लिखी गई हो, ये एंजॉयमेंट के लिए लिखा गया होता है और इसमें क्या होता है, किसी न किसी का प्रेज होता है, किसी न किसी की प्रशंसा होती है। ये चेक करें, ग्रामर लर्निंग के लिए ये होता नहीं, वोकेबलरी के लिए ये होता नहीं, राइटिंग एंड आर्गूमेंट के लिए ये होता नहीं, एंजॉयमेंट एंड एप्रिसिएशन के लिए लिखा जाता है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर बनेगा हमारा option number three, correct answer बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री। तो आज के अपने इस वीडियो सेशन को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।